हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं आपकी बुक की पहेली। आज तो बहुत ठंडी हवा चल रही है। ये देखिए, पेड़ों के पत्ते और टहनियाँ कैसे हिल रहे हैं। मैं हैरान हूँ कि कभी-कभी बहुत गर्मी होती है और कभी-कभी पवनें इतनी तेज चलती हैं। माँ से पूछा तो माँ ने बताया अलग-अलग जगह का अलग-अलग तापमान होता है, इसलिए हवाएँ चलती हैं। मुझे तो समझ में नहीं आया। भाई हमें तो प्रयोग से ही समझ में आता है। आइए पूछते हैं वर्षा मैडम से।
हे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी टीचर वर्षा और आज का हमारा प्रयोग है वायु के असमान तापन से वायु प्रवाह का अध्ययन करना। प्रयोग के लिए हमें आवश्यक सामग्री चाहिए बीकर, मोमबत्ती, अगरबत्ती एवं माचिस। प्रयोग का सिद्धांत है, पृथ्वी के सभी भागों पर प्रकाश की किरणें एक समान नहीं पड़ती हैं, जिसके कारण वायुमंडल का असमान तापन होता है। असमान तापन के कारण ही वायुमंडल में स्थान स्थान पर वायु दाब में अंतर उत्पन्न होता है, जिसके कारण पवनें चलती हैं। आइए करते हैं प्रयोग। सबसे पहले एक बीकर लीजिए, मोमबत्ती को बीकर में रखिए, माचिस की सहायता से मोमबत्ती को जलाइए, एक अगरबत्ती को जलाएं और उसे बीकर के मुंह के समीप ले जाएं। अगरबत्ती को बीकर के मुंह के किनारे पर ले जाएं और प्रेक्षण करें कि धुआं किस ओर जाता है। अब अगरबत्ती को मोमबत्ती के थोड़ा ऊपर रखिए और प्रेक्षण कीजिए कि धुआं किस ओर जा रहा है। अब अगरबत्ती को दूसरे भागों में भी ले जाइए और प्रेक्षण करते रहें कि धुआं किस ओर जाता है। प्रेक्षण करने पर हम पाएंगे कि जब अगरबत्ती को बीकर के मुंह के किनारे पर लाया जाता है तो धुआं मोमबत्ती की ओर जाता है और फिर ऊपर की ओर उठ जाता है, क्योंकि मोमबत्ती की ज्वाला से मोमबत्ती के ऊपर की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, जिसके कारण धुआं या वायु मोमबत्ती की ओर आकर ऊपर उठ जाते हैं। जब अगरबत्ती को मोमबत्ती की ज्वाला के थोड़ा ऊपर रखा जाता है तो धुआं ऊपर की ओर जाता है, क्योंकि मोमबत्ती की ज्वाला के कारण धुएं में उपस्थित गैस गर्म हो जाती है। जब अगरबत्ती को बीकर के विभिन्न भागों पर रखा जाता है तो धुआं मोमबत्ती की ओर जाकर ऊपर की ओर उठ जाता है। प्रयोग से निष्कर्ष निकलता है कि वायु के असमान तापन से ही वायु प्रवाह होता है। प्रयोग करते समय सावधान, सावधानी बरतें कि बीकर अथवा चौड़े मुंह वाली बोतल का सावधानीपूर्वक उपयोग करें, क्योंकि असावधानी से कांच का बीकर अथवा बोतल टूट सकते हैं। मोमबत्ती का आकार बीकर के आकार से कम होना चाहिए। अगरबत्ती से निकले धुएं की दिशा का परीक्षण ठीक प्रकार से करें। Thank you, have a nice day.
अरे वाह, अब समझ में आया, ये प्रकृति तो बड़ी छुपी रुस्तम है। चलिए अब चलती हूँ, फिर मिलेंगे अगले प्रयोग में। बाय।